नमस्कार दोस्तों, ये 10 लार्ज कैप स्टॉक देते हैं निवेशकों को सबसे ज़्यादा dividend. देखिए dividend yield, आपके पास है कोई स्टॉक? दोस्तों, शेयर बाजार में निवेश करने से पहले निवेशक इस बात का ध्यान रखते हैं कि जिस स्टॉक में वे निवेश कर रहे हैं उनमें रिटर्न के साथ साथ dividend देने की कितनी क्षमता है। अक्सर निवेशक देखते हैं स्टॉक निवेशकों को कितना dividend दे रही है। कुछ स्टॉक हैं जो अपने निवेश निवेशकों को सालाना ज़बरदस्त dividend देते हैं। दोस्तों, इस बारे में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। दोस्तों, जब भी किसी स्टॉक की dividend देने की बात आती है तो वेदांता का नाम ज़रूर लिया जाता है, जिसने पिछले कुछ सालों में निवेशकों को भरपूर dividend दिया है। माइनिंग सेक्टर का स्टॉक निवेशकों को पसंद इसलिए बना हुआ है क्योंकि यह स्टॉक पिछले कई सालों से निवेशकों को अच्छा dividend देता है। इसके अलावा भी मार्केट में कई सेक्टर से के स्टॉक हैं जो अपने निवेशकों को अच्छा खासा dividend देते हैं। आइए हम जानते हैं कि वह कौन सा स्टॉक है जो dividend देने के मामले में टॉप पर है। घरेलू ब्रोकरेज फर्म एक्सिस सिक्योरिटीज के अनुसार वेदांता, आईओसी और Tech Mahindra top ten large cap कंपनियों में से हैं, जिन्होंने पिछले एक साल में सबसे अधिक dividend yield अपने निवेशकों को दी है। पहली कंपनी है वेदांता लिमिटेड। इंडस्ट्री इसकी मेटल एंड माइनिंग सेक्टर से आती है। पिछले 12 महीने में तीस रुपया dividend दी है और इसका dividend yield सात दशमलव आठ प्रतिशत है पिछले 12 महीने का। अगली कंपनी कोल इंडिया है। यह मेटल एंड माइनिंग सेक्टर से आती है। पिछले 12 महीने में पच्चीस रुपया का dividend दी है। इसका dividend yield पाँच दशमलव चार चार प्रतिशत है। अगली कंपनी है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। यह ऑयल एंड गैस सेक्टर से आती है। पिछले 12 महीने में यह आठ रुपया प्रति शेयर dividend दी है। इसका dividend yield चार दशमलव सात प्रतिशत है। अगली company power grid corporation of India limited है। यह यूटिलिटीज सेक्टर से आती है। इसने बारह रुपया प्रति शेयर एक मतलब एक साल में dividend दिया है और इसका dividend yield चार दशमलव चार प्रतिशत है। अगली company Bharat petroleum corporation limited है। यह ऑयल एंड गैस सेक्टर से आती है। यह पच्चीस रुपया प्रति शेयर dividend दी है पिछला बारह महीने महीनों में और इसका dividend yield चार दशमलव दो प्रतिशत है। अगली कंपनी आईटीसी लिमिटेड है। यह एफएमसीजी सेक्टर से आती है। यह सोलह रुपया पिछला बारह महीनों में dividend दी है और इसका dividend yield तीन दशमलव सात प्रतिशत है। अगली कंपनी टेक महिंद्रा है। यह आईटी सेक्टर से आती है। इसने पिछले बारह महीने में चौवालीस रुपया dividend दी है और इसका dividend yield तीन दशमलव सात प्रतिशत है।
अगली कंपनी है ओएनजीसी, मतलब oil and natural gas corporation limited. यह ऑयल एंड गैस सेक्टर से आती है। यह दस रुपया पिछले बारह महीने में dividend दी है। इसका dividend yield तीन दशमलव छः प्रतिशत है। अगली कंपनी आरईसी लिमिटेड है। यह फाइनेंस सेक्टर से आती है। यह बारह महीने में, पिछले बारह महीने में पंद्रह रुपया dividend दी है प्रति शेयर। इसका dividend yield तीन दशमलव छः प्रतिशत है। Next company Hindustan zinc limited है। यह मेटल एंड माइनिंग सेक्टर से आती है, जो कि वेदांता की सब्सिडरी कंपनी है। यह पिछले बारह महीने में तेरह रुपया का dividend दी है।